maruti suzuki Ertiga, इस गाड़ी की सेल फिगर इंडिया में लगातार ख़राब होती चली जा रही है। तो ऐसे में जो कंपनी है ना, मारुति कंपनी, ये अपनी ertiga में काफ़ी बड़े बड़े अपडेट्स करने वाले हैं। और भाई आपने बहुत बार सुना होगा ertiga स्पोर्ट, ये गाड़ी इंडिया में काफ़ी लंबे समय से कमिंग सून में चल रही है। तो फाइनली जो है अब कुछ अपडेट आ रही है कि मारुति ertiga sport FF ये गाड़ी इंडिया में लॉन्च होने वाली है और ये काफ़ी बेहतरीन गाड़ी है। और इतना ही नहीं, इस गाड़ी के लुक को कंपनी इतना ज़्यादा इन्हेंस कर देगी, ये गाड़ी इतनी ज़्यादा आपको प्रीमियम फील कराने वाली है कि सीधे टक्कर करेगी ये टोयोटा की इनोवा से। बाकी यार लुक्स तो आप लोग भाई वीडियो में चेकआउट कर सकते हैं कि गाड़ी में आपको काफ़ी अच्छा मिल जाता है इंटीरियर, एक्सटीरियर, सीट, स्टीयरिंग, सब कुछ आपको भाई बहुत ही टॉप नॉच क्वालिटी का मिलेगा। लाइट वगैरह भाई जो बैक सेक्शन है, जो भाई इंफोटेनमेंट सिस्टम है, सब कुछ काफ़ी अच्छा है। तो चलो शुरू करते हैं वीडियो को और सबसे पहले बात करते हैं इंजन, जो कि यार सबसे तगड़ा होना चाहिए। तो जो ertiga स्पोर्ट आएगी इस गाड़ी में आपको मिल जाएगा 1.5 लीटर का K15C smart hybrid engine, जो कि आपको 4 सिलेंडर के साथ ये इंजन देखने को मिलेगा। बाकी आपको सीएनजी का भी आपको ऑप्शन मिल जाएगा। इस गाड़ी की जो मैक्स पावर है वो अब आपको लगभग मिलेगी 120 एचपी के आसपास का, और जो टॉर्क है वो आपको 150 एनएम के आसपास तक का मिल जाएगा, जो कि पहले के मुकाबले काफ़ी ज़्यादा बढ़ जाएगा। और जो माइलेज है वो आपको 21 से 22 के बीच में मिलेगा, और जो टॉप स्पीड है वो आपको 170 के आसपास तक का देखने को मिल जाती है, तो वो भी थोड़ी बहुत तो बढ़ेगी ही। और ये गाड़ी जो है ना अब और भी ज़्यादा लंबी चौड़ी हो जाएगी। इसकी जो ओवरऑल लेंथ है वो आपको मिल जाएगी तीन चार हज़ार तीन सौ पंचानबे एम एम भाई आपको लंबाई मिल जाएगी। जो चौड़ाई है वो आपको 1740 एम एम तक का मिल जाएगी। हाइट आपको मिल जाएगी सोलह सौ पंचानबे एम एम के आसपास तक का। व्हील बेस आपको मिल जाएगा 2740 एम एम के आसपास तक का। बाकी यार वजन वगैरह डेफिनेटली 50-100 किलो तो बढ़ेगा भाई। ये गाड़ी आपको लगभग मिल जाएगी 1300 किलो के साथ। बाकी यार इसमें जो है कंपनी आपको आगे और पीछे एसी के वेंट देगी। जो इसका भाई फ्रंट का लुक है ना उसमें आपको बिल्कुल ही नए एलईडी के मिल जाएंगे डीआरएल्स, नए आपको मिल जाएंगे एलईडी के लाइट्स जो कि रहने वाले हैं प्रोजेक्टर के साथ। बाकी यार इसमें आपको मिल जाएगा फ्रंट फेंडर के नीचे अंडर बॉडी स्पॉइलर, पीछे भी आपको मिल जाएगा अंडर बॉडी स्पॉइलर। साथ ही भाई ऊपर की जो छत है ना उस पर भी आपको मिलने वाला है स्पॉइलर। बाकी जो गाड़ी की साइड रेल है चारों तरफ आपको मिलने वाला है अंडर बॉडी स्पॉइलर। साथ ही ये गाड़ी आपको डुअल टोन कलर ऑप्शन के साथ देखने को मिल जाएगी। बाकी यार भाई फ्रंट में आपको मिल जाएगी डिस्क वेंटिलेटेड, पीछे आपको ड्रम मिल जाएगा, ABS, EBD, hill assist, ये सब कुछ आपको मिलेगा। साथ ही मिल जाएगी कैपेसिटी सात लोग को बैठाने की। डोर्स आपको पाँच मिलेंगे, बूट स्पेस 209 लीटर का रहेगा, फ्यूल टैंक 50 लीटर तक का हो सकता है, जो कि पहले के मुकाबले 5 लीटर तक बढ़ा दिया जाएगा। जो टायर की प्रोफाइल है वो आपको सेम मिलेगी एक सौ पचासी पैंसठ आर पंद्रह की। अलॉय व्हील और स्टील व्हील दोनों के ऑप्शन रहेंगे। बाकी यहाँ जो भाई स्पेयर व्हील है वो डेफिनेटली थोड़ा सा पतला हो जाएगा। गाड़ी में आपको मिल जाएगा बोतल होल्डर, रियर सीट भाई मिल जाएगी जो कि फोल्डेबल रहेगी। बाकी यार एयर बैग वगैरह जो है वो शायद भाई ज़्यादा ना मिले। जो गाड़ी की बिल्ड क्वालिटी है कंपनी उसे इम्प्रूव कर दे तो ज़्यादा अच्छा होगा। बाकी यार भाई फ्लेक्सिबल आपको लगेज स्पेस मिल जाएगा, जो कि भाई आप इसको जो है ना मोड़ माड़ के आप कुछ भी बना लो। साथ ही कंपनी इसमें आपको दे देगी हैंड रेस्ट वगैरह भी, और चारों विंडो पावर रहेंगी। और इसका जो भाई प्राइस है ना वो स्टार्ट हो जाएगा नौ लाख रुपए से, जो कि भाई ये वेरिएंट भाई स्पोर्ट वाला नहीं होगा। जो भाई वेरिएंट स्पोर्ट का होगा वो लगभग महंगा होगा डेढ़ लाख रुपए। और भाई जो अपडेट होंगे इंजन और भाई जो लेंगे फीचर को लेकर वो प्राइस होगा नौ लाख से स्टार्ट। बाकी जो लॉन्च अपडेट भाई है भाई ये गाड़ी लॉन्च होगी आने वाले चार से पाँच महीने के बीच में, तो चाहो भाई आप लोग वेट कर सकते हो ertiga स्पोर्ट का। तो यार जो वीडियो है लाइक कर देना। मिलते हैं किसी और वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद, वंदे मातरम, बाय।